दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे आरसी टॉयज के बारे में जो कि देखने में काफी ज्यादा मजेदार लगते हैं, साथ ही साथ उनके साथ आपको कुछ ऐसी चीजें देखने को मिलेगी जो कि हो सकता है आपने इससे पहले ना देखी हो। टॉय कार्स की बात हो रही हो तो सबसे पहले दिमाग में वो इमेज बनती है जो कि एक कार की तरह होती है, लेकिन बहुत सी ऐसी कार्स भी होती हैं जो कि देखने में बिल्कुल भी कार की तरह नहीं लगती है। तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसे ही gadgets के बारे में, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए देखते हैं कि कौन रहता है इस लिस्ट के सबसे निचले पायदान पर। Number 12, ALLCAC a land water stunt car. बच्चों के आपने ऐसे खिलौने तो अक्सर देखे होंगे जो कि जमीन पर दौड़ लगाते हैं, लेकिन अगर आप इस आरसी टॉय को देखेंगे तो आप काफी ज्यादा चौंक जाएंगे, क्योंकि ये एक ऐसी ड्रोन कार होती है जो कि जमीन के साथ साथ पानी में भी दौड़ लगा सकती है। हालांकि ये बात शायद हो सकता है आपको हजम ना हो, लेकिन रियलिटी में कुछ ऐसा ही होता है। इसका शेप एक स्पेशलाइज शेप रहता है जो कि काफी ज्यादा लाइट वेट बनाया जाता है, जिससे कि ये पानी में आसानी से तैर सके। इसके व्हील्स भी ऐसे होते हैं कि पानी में ये अच्छे से रोटेट करते हैं, जिससे कि इसे डायरेक्शन मिलती है और ये जमीन के साथ साथ पानी में भी चल सकती है। तो कमाल का रहता है ये टॉय गैजेट जो कि मुझे पर्सनली काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। Number 11, Parrot mini drone jumping car. दोस्तों सीधे सीधे रोड पर दौड़ने वाले टॉयज तो आपने देखे होंगे जो कि फ्लैट सरफेस पर आसानी से चल सकते हैं, लेकिन एक ऐसा टॉय जो कि उछल उछल कर चलता हो तो शायद ये भी आपको थोड़ा सा नया लगे। तो दोस्तों ये गैजेट कुछ ऐसा ही होता है जो कि चलने के साथ साथ उछल भी सकता है। इसके व्हील्स को फ्लेक्सिबल बनाया गया है जिससे कि ये अच्छी खासी जंप लगा सके। साथ ही इसमें एक छोटा सा कैमरा लगा होता है जिससे कि आप ये देख पाएंगे कि आपका गैजेट कहाँ जा रहा है। इसमें आपको कंट्रोलिंग के बहुत अच्छे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिससे कि आप चाहें तो इसे अपने मोबाइल फोन या फिर टैबलेट से कंट्रोल कर सकते हैं। यानी कि इसमें रिमोट कंट्रोल के बजाय आपको मोबाइल फोन से कंट्रोल के ऑप्शन देखने को मिलेंगे, जो कि कहीं ना कहीं और भी ज्यादा खास बनाता है इस छोटे से मिनी ड्रोन को। तो कमाल का रहता है ये गैजेट, इससे बच्चे काफी सारा एंजॉय कर पाएंगे। तो आप भी एक लाइक they ही दीजिएगा। Number 10, gesture control RC car. दोस्तों बचपन में मुझे याद है कि मैंने एक बार रिमोट कंट्रोल वाली कार की जिद करी थी। दोस्तों उसमें वायर होता था और साथ ही एक आगे और पीछे जाने के लिए रिमोट लगा होता था। लेकिन मैं अगर आज की तारीख में बच्चा होता तो यकीनन इस कार के लिए जरूर जिद करता, क्योंकि इसमें आपको जो फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं वो नॉर्मली आपको किसी भी आरसी टॉय में देखने को नहीं मिलते हैं। सबसे पहले बेसिक फीचर्स की बात करें तो इसे आप एक रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके व्हील्स ऐसे बनाए जाते हैं कि ये एक्सपेंड हो जाते हैं और फिर से सिकुड़ जाते हैं, जिससे कि ये छोटा सा गैजेट किसी भी सरफेस पर आसानी से चल सकता है। वहीं इसके स्पेशलाइज्ड डिजाइन का फायदा उठाकर आप इससे हल्के फुल्के स्टंट भी करा सकते हैं जो कि मजेदार रहेंगे। लेकिन इसका सबसे खतरनाक फीचर होता है कि इसका जेस्चर से कंट्रोल होना। इसके साथ आपको बैंड जैसी स्ट्रैप्स मिलती हैं जिन्हें कि आपको हाथों में पहनना होता है, जिसके बाद आप अपने हाथों के जेस्चर से ही इसे कंट्रोल कर पाएंगे, जो कि एक मजेदार बात रहती है। तो समय के साथ साथ technology की इस इंप्रूवमेंट को देखकर अंदर से खुशी तो होती ही है, साथ ही साथ ये कहीं ना कहीं आपका थोड़ा सा अटेंशन भी डिजर्व करती है। तो कमेंट करके आप बताइएगा कि आपको ये गैजेट कैसा लगा है।
Number 9, zero gravity car. दोस्तों टॉय कार्स की बात चल रही हो और इस तरीके का गैजेट देखने को ना मिले ये हो ही नहीं सकता। जमीन पे दौड़ने वाली गाड़ियां तो हम सभी ने देखी हैं, लेकिन ये एक ऐसी टॉय कार होती है जिसे कि जमीन के साथ साथ आप अपनी दीवारों पर भी चला सकते हैं। हालांकि बच्चे इस काम को हाथ से करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा कोई ऑटोमेटेड गैजेट हो सकता है आपने ना देखा हो। तो ये आरसी कार कुछ ऐसी ही होती है जिसे कि आप एक छोटे से रिमोट कंट्रोल की मदद से कहीं भी चला सकते हैं। ये कार काफी ज्यादा लाइट वेटेड रहती है और साथ ही इसमें आपको एक रिमोट कंट्रोल मिल जाता है। ये रिमोट कंट्रोल भी एकदम अलग से शेप का रहेगा, जो कि हो सकता है आपने इससे पहले ना देखा हो, जिससे कि आप इस गाड़ी को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। तो बच्चों को काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। तो आपको कैसी लगी है आप भी हमें कमेंट करके बताइए। Number 8, robotic enhance vehicle. दोस्तों कुछ ऐसे गेम्स हैं जिन्हें कि आप अपने खेलते तो मोबाइल फोन की मदद से हैं, लेकिन वो रियलिटी में सामने देखे जा सकते हैं। तो अगर आप भी कुछ ऐसा ही फील करना चाहते हैं तो इस तरीके की रोबोटिक कार्स इसमें काफी ज्यादा मददगार साबित होंगी। ये ऐसी कार्स होती हैं जो कि काफी ज्यादा हाई स्पीड रहती हैं, जिनका इस्तेमाल आप खेलने के लिए तो कर ही सकते हैं, साथ ही काफी सारी कार्स को इस्तेमाल करके आप अलग अलग तरीके के मिशंस को भी क्रैक कर सकते हैं। डिस्प्ले पर जब आप देखेंगे तो आपको काफी सारी 3D stages दिखाई देंगी जिन्हें कि आपको क्रैक करना होगा, लेकिन रियलिटी में आपकी गाड़ी दौड़ लगा रही होती है आपके सामने। वहीं अलग अलग तरीके की कार्स को इकट्ठा करके आप काफी सारे रेसिंग गेम्स बना सकते हैं जो कि और भी ज्यादा मजेदार होंगे। तो इस तरीके की कार एक बेहतरीन एंटरटेनमेंट होता है, तो आपके बच्चों को ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगने वाला है। Number 7, Arma limitless speed bash roller. दोस्तों आपने रेसिंग ट्रैक पर बड़ी बड़ी रेसिंग कार्स देखी होंगी, लेकिन टॉय कार्स की बात हो रही हो तो सबसे पहले हमारे दिमाग में उन कार्स की इमेज आती है जिन्हें कि बच्चे खेला करते हैं। लेकिन technology के साथ साथ काफी चीजों में इंप्रूवमेंट आया है, तो ये कार देखेंगे आप तो काफी ज्यादा चौंक जाएंगे, क्योंकि ये एक ऐसी रेसिंग टॉय कार रहती है जिसका इस्तेमाल आप अदर टॉय कार से रेसिंग में कर सकते हैं। इसकी डिजाइन और बनावट सब कुछ एक फार्मूला 1 रेसिंग कार की तरह लगती है। साथ ही इसकी स्पीड भी बहुत ज्यादा लाजवाब रहेगी। आप इसे रोड वगैरह में किसी भी जगह आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं और ये किसी भी टॉय कार के मुकाबले कहीं ज्यादा फास्ट निकलेगी वहां पर। तो अगर आप बड़ी बड़ी रेसिंग कार में रेसिंग करना नहीं चाहते तो इस तरीके के छोटे से टॉय में भी काम चला सकते हैं, लेकिन फिलहाल एक लाइक तो इसे मिलना चाहिए। Number 6, Arma Kraton 6S। बच्चों के अंदर एक आदत होती है कि वो खिलौनों को बहुत जल्दी तोड़ देते हैं। कभी-कभी ऐसा खेलते हुए होता है और कभी-कभी ऐसा क्यूरोसिटी में वो करते हैं। लेकिन अगर आप भी अपने बच्चों को एक ऐसी टॉय कार देना चाहते हैं जिसका इस्तेमाल वो कैसे भी करें फिर भी उसमें कोई फर्क ना पड़े, तो ये एकदम बेहतरीन एग्जाम्पल रहता है। क्योंकि इस कार की खास बात ये होती है कि काफी ज्यादा हाई स्पीड होती है और साथ ही साथ बहुत ज्यादा मजबूत बनाई जाती है। इसमें नीचे की तरफ सस्पेंशन स्प्रिंग्स वगैरह लगी होती है, जिससे कि इसके टायर्स पूरी तरीके से फ्लेक्सिबल रहते हैं, जिससे कि इसका इस्तेमाल कहीं भी किया जा सके। वहीं टकराने पर या फिर गिरने पर इसमें कोई भी खास असर नहीं होता, क्योंकि काफी ज्यादा मजबूत बनाई जाती है। तो इस तरीके का गैजेट बच्चों को काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है, साथ ही सालों साल चलता रहेगा, जिससे कि लंबे समय तक वो इसे इस्तेमाल करेंगे।
Number 5, DJI Robo Master S1। दोस्तों आजकल बहुत से ऐसे टॉयज आ रहे हैं जो कि ना सिर्फ टॉयज होते हैं बल्कि उनके साथ बेहतर technology भी आपको परोसी जाती है। तो अगर आप एक ऐसा खिलौना चाहते हैं जो कि ना सिर्फ एक छोटा सा खिलौना हो बल्कि वो आपके बच्चों को काफी कुछ सिखा कर जाए, तो इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस तरीके के टॉय को। ये एक ऐसा टॉय होता है जो कि फिजिक्स के नियमों का बहुत अच्छी तरीके से पालन करता है, यानी कि इसे आप चाहें तो प्रोग्राम भी कर सकते हैं और अलग अलग तरीके से फिजिक्स सीखने में इस्तेमाल कर पाएंगे। इसमें एक ऊपर छोटी सी टॉय कैनन लगी होती है जो कि देखने में बहुत ज्यादा ड्रामेटिक लगती है, जिसका इस्तेमाल बच्चे खेलने के लिए कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल इसमें आपको कोडिंग करने के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिससे कि आप इस कार को प्रोग्राम कर पाएंगे, जो कि बच्चों में कहीं ना कहीं प्रोग्रामिंग स्किल को बढ़ाने में बढ़ावा देता है। तो मुझे तो ये गैजेट काफी ज्यादा पसंद आया है, जो कि बच्चों को काफी कुछ सीखने में मदद करेगा। Number 4, remote control spinning stunt car. दोस्तों टॉय कार्स की बात चल रही हो तो ये गैजेट आपको जरूर से देखना चाहिए, क्योंकि जनरली जो आपने कार्स देखी होंगी वो तो चार पहियों पर चलती हैं, लेकिन ये एक ऐसी टॉय कार होती है जो कि दो व्हील्स पर भी आसानी से ऑपरेट करती है। इसकी वजह होती है इसका स्पेशलाइज्ड डिजाइन, क्योंकि जिन जगहों पर इसकी व्हील्स मूव नहीं कर पाती ये कार वहीं पर स्पिन होना शुरू कर देती है, जिससे कि कहीं ना कहीं व्हील्स बाहर आ जाते हैं तो ये फिर आराम से चल सकती है। तो इस तरीके का मैकेनिज्म एकदम अलग होता है, जो कि हो सकता है आपने इससे पहले टॉयज में ना देखा हो। ओवरऑल देखने में काफी ज्यादा छोटी सी होती है, तो कमाल का गैजेट रहता है। तो आप भी मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये गाड़ी कैसी लगी है। Number 3, RVI by Sphero. दोस्तों ये टॉय भी मुझे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा है, क्योंकि इसमें जो फीचर्स देखने को मिलते हैं वो कि हो सकता है आपको किसी और टॉय कार में देखने को ना मिले। दोस्तों ये एक ऐसी कार होती है जिसका इस्तेमाल खेलने में तो किया ही जा सकता है, वहीं इसके ऊपर के सेक्शन को पूरी तरीके से एम्प्टी रखा गया है, जहां पर आप अलग अलग तरीके के रोबोट्स को लगा सकते हैं या किसी भी अटैचमेंट को लगा सकते हैं जिसका इस्तेमाल आप अपनी जरूरत के हिसाब से कर पाए। यानी कि अगर आप रोबोटिक्स में दिलचस्पी रखते हो तो ये कहीं ना कहीं आपके काम को और भी ज्यादा मजेदार बनाती है। वैसे तो ये एक ऐसी छोटी सी टॉय कार होती है जिसे कि किसी भी सरफेस में आप इस्तेमाल कर पाए। इसकी ऊपर की तरफ को थोड़ा सा कर्व रखा जाता है, जिससे कि अगर ये पलट जाए तो ये फटाफट अपने आप ही सीधी हो जाए। वहीं इसमें ऊपर के हिस्से को आप हटा के अलग अलग तरीके के अटैचमेंट को लगाकर एक छोटे से robot में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। प्रोग्रामिंग के ऑप्शंस इसमें भी आपको दे रखे होते हैं, जो कि कहीं ना कहीं इसे और भी ज्यादा खास बनाते हैं। Number 2, Lightning McQueen. दोस्तों टॉय कार मूवी में दिखाई गई इस कार से तो आप बहुत अच्छी तरीके से वाकिफ होंगे, क्योंकि उस मूवी में पूरी तरीके से सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रही ये मैक्वीन कार काफी ज्यादा बच्चों को पसंद है। तो अगर आप भी उस मूवी को काफी ज्यादा पसंद करते हैं तो एक बार इस तरीके की टॉय कार को परचेस कर सकते हैं, जो कि ना सिर्फ देखने में अच्छी लगेगी बल्कि कुछ फीचर्स भी आपको ऐसे देखने को मिलते हैं जो कि इसे खास बनाते हैं। इसके ऊपर की तरफ एक छोटी सी डिस्प्ले लगी होती है, जिससे कि आपको इसकी आंखें चलती हुई दिखाई देंगी। वहीं दोस्तों ये हल्का फुल्का मूवमेंट भी कर सकती है अपने दाएं बाएं तरफ, जिससे कि ये और भी ज्यादा क्लासिकल लगती है देखने में। हालांकि कार है तो दौड़ लगाना तो इसकी फितरत में होगा, तो ये अच्छी खासी एक रेसिंग कार की तरह तेजी से दौड़ भी लगा सकती है, जिसका रिमोट कंट्रोल आपके हाथों में रहता है आपकी मोबाइल फोन के रूप में। तो ये मैक्वीन अगर आपको पसंद आई हो तो फटाफट इसे एक लाइक तो बनता ही बनता है दोस्तों।
तो दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो में एंजॉय किए एक से बढ़कर एक कमाल के गैजेट, तो कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको सबसे बेहतरीन टॉय कार कौन सी लगी है। साथ ही आप उसे किस नंबर पर रखना चाहते हैं ये भी कमेंट करके बता सकते हैं। वहीं अगर आप इस वीडियो में दिखाए गए किसी भी गैजेट के बारे में और भी ज्यादा डिटेल जानना चाहते हैं या फिर उनकी कीमत जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनके लिंक्स देखने को मिल जाएंगे। तो फिलहाल चलते हैं, देखते हैं कि कौन रहता है इस लिस्ट के नंबर 1 पर। नंबर 1, ओलीन। दोस्तों अभी तक आपने जितने भी आरसी टॉयज देखे उनमें एक चीज तो कॉमन थी कि कहीं ना कहीं उनमें व्हील्स का इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर आप इस गैजेट को गौर से देखेंगे तो इसमें किसी भी तरीके के व्हील्स का इस्तेमाल नहीं हुआ है। ये बात इसे खास बनाती है किसी न किसी तरीके से अदर गैजेट से। वहीं ड्रम जैसा दिखने वाला ये एक ऐसा आरसी टॉय है जिसे कि आप कंट्रोल कर सकते हैं और साथ ही किसी भी सरफेस में मूव कर सकता है बहुत ही ईजिली। बेसिकली इसका इस्तेमाल खेलने के लिए किया जाता है जिससे कि आप अलग अलग तरीके के गेम्स बना सकते हैं। तो पूरी तरीके से स्पोर्ट डेडिकेटेड होता है ये टॉय। तो आपको कैसा लगा है आप कमेंट करके हमें बताइएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।